क्लास सेवन्थ के बच्चों का एक बार फिर स्वागत है सेवन्थ एक को आगे बढ़ाते हुए कोशन नमबर 15 15 कोशन है 2 अपॉन 3 X is equal to 3 X अपॉन 8 X पलस 7 अपॉन 12 अब लाइक टर्म लेप्ट एंड साइड इसको इदर पहुंच आते हैं तो इदर टू एप अपॉन 3 X तो है इदर यह पलस का है इदर आगे माइनस का बन जाएगा X is equal to क्या रहेगा इदर 12 रह जाता है 7 अपॉन 12 अब दोनों फ्रेक्षन है फ्रेक्षन को एल्चेम लेते हैं 3 और 8 का एल्चेम आएगा X is equal to 7 अपॉन 12 यह इदर है अब 16 में से 9 को माइनस करते हैं 16 में से 9 को माइनस करेंगे क्या बचेगा 7 बचेगा 24 अपॉन में 24 इदर है 7 अपॉन 12 अब X is equal to 7 अपॉन 12 यह divide है multiply बन जाएगा multiply यह divide बन जाएगा 7 से 7 को कट कर देते हैं 12 यह 24 तो X की value 2 आजाती है अब चेक करते हैं चेक कोस्चन लिखते हैं 2 अपॉन 2 अपॉन 3 X is equal to 3 अपॉन 8 X पलस 7 अपॉन 12 अब अब X की value क्या है हमारी 2 आई है तो X की value 2 रखी जाएगी इंटू 2 इक्वाल 3 अपॉन 8 इंटू 2 पलस 7 अपॉन 12 ऐसा लिका जाएगा अब 2 से multiply करेंगे 2 तू जा 4 थ्री में multiply मत करना is equal to 3 तू जा 6 6 अपॉन 8 पलस 7 अपॉन 12 अब 4 अपॉन 3 इदर तो है इदर आल सेम लेते हैं 24 आल सेम आजाता है शिक्स से रिवायर करके 8 से रिवायर करके 3 अपॉन 12 से रिवायर क्या तू आगया 24 34 और 8 त्रीजा 24 तो 4 अपॉन 3 इस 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 परकार यह कोशन नमबर 5 कम्प्लीट हो जाता है कोशन नमबर 16 में क्या है कोशन नमबर 16 है कोशन नमबर 16 में 3 X माइनस 1 दोनों के अपॉन में 5 माइनस X अपॉन 7 इजिगल 2 3 अब जहां पर दो टर्म है वहां पर माइनस का यूज़ करना अपन फाइव माइनस इदर तो एक टर्म है इसको ऐसे लिख देते हैं अब दोनों का सेवन का ओट 5 का LCM लेते हैं LCM आएगा 35 5 से डिवाइड किया 7 आ जाता है ब्रैकिट में जो नुम्रेटर है वो लिख देते हैं 7 मल्टिप्लाई ऐसे कर लेना माइनस 7 से डिवाइड किया 30 LCM को 5 आ गया 5 की मल्टिप्लाई एक्स में की इस इकल टू सामने 3 है राइट एंड साइड में अब 7 से मल्टिप्लाई करते हैं 3 में 7 5 जा ट्वर 3 जा 21 7 जा 7 इतने भी ब्रैकिट के अंदर टर्म होगे हैं सारों में 7 से मल्टिप्लाई होगी 5 माइनस 5 एक्स इधर डिवाइड है इधर जा के मल्टिप्लाई बन जाएगा 21 एक्स माइनस 5 एक्स अब 7 25 तरी जा 35 तरी जा बन जीरो 5 इधर माइनस का 7 है इधर जा के पलस बन जाएगा 20 21 एक्स में से 5 एक्स को माइनस कर लो या आप ऐसे कर लेना इधर कितना हो गया पलस होगे 1 12 हो जाता है 21 माइनस 5 21 में से 5 को माइनस करके 16 एक्स 1 एक्स 12 एक्स इस इगल टू 21 12 एक्स 16 ये इधर मल्टिप्लाई है इधर जा के दिवाइड बनेगा 16 7 तो एक्स की वैल्यू 7 आ जाती है 16 से डिवाइड किया हो अब चेक करते है एक्स की वैल्यू क्या आ गई 27 आ जाती है तो चेक 3 एक्स अपोन 5 माइनस एक्स अपोन 7 इस इकल टू 3 एक्स की जगे क्या रखा जाएगा 7 रखा जाएगा एक्सी वैल्यू क्या निकाली है हमने 7 निकाली है तो 3 इन्टो 7 माइनस 1 अपोन 5 माइनस 7 अपोन 7 इस इकल टू 3 27 थ्री जा 21 21 माइनस 1 अपोन 5 7 से 7 को डिवाइड करके 1 आ जाता है और 21 में से 1 को माइनस करेंगे 20 आएगा अपोन 5 माइनस 1 इस इकल टू 3 पाइड से कट कर देते हैं 4 आजाता है तो 4 माइनस 1 इस इकल टू 3 तो 4 में 7 को माइनस करके 3 is equal to 3 देखो left hand side is equal to right hand side आ जाती है इस परकार question 16 complete हो जाता है अब question number 17 में क्या है question number 17 में 2x minus 3 is equal to 3 upon 10 bracket 5x minus 12 इसके upon only को cross multiply कर दो 10 इदर multiply हो जाएगा तो 10 multiply 2x minus 3 is equal to 3 minus bracket में क्या है 5x minus 12 10 से multiply करते हैं 10 2 is a 20 20x आएगा minus 10 3 is a 30 is equal to 3 से multiply की 3 5 is a 15 15 और 3 12 जा 36 अब like term constant term इदर और और variable x side में करते हैं तो 20x तो इदर है 15x plus का है इदर आगे minus का बनेगा इदर minus 36 तो है 30 जब उदो जाएगा तो पलस का 30 बन जाएगा इदर minus का हो जाएगे पलस बनेगा अब 20 में से 15 को minus करके 5x हो जाता है अब आगे 36 पलस का है और 36 minus का है और 30 पलस का है तो minus का 6 आएगा x is equal to divide है इदर जाएगे multiply है इदर जाएगे divide बन जाएगा x की value क्या आ गई माइनस 6 अपॉन 5 अब चेक करते हैं कोशन को 2x minus 3 is equal to 3 upon 10 bracket 5x minus 12 x की value क्या है माइनस 6 अपॉन 5 x की जगे 6 अपॉन 5 रखते हैं बागी ऐसी रखते हैं तो यह अपॉन 10 इन्टू 5 multiply x की value क्या है 6 अपॉन 5 माइनस 12 बीग ब्रैकिट क्लोज करते हैं अब multiply करते हैं 2 की multiply 5 में दोनों में मत करते हैं ना only 6 में होगी 6 to 12 minus 12 अपॉन 5 आजाता है यहाँ पे minus 3 के अपॉन 1 लिखते हैं इदर 3 upon 10 है 5 से multiply जब करेंगे minus 36 30 upon 65 की multiply 6 में करेंगे minus 30 upon 5 minus 12 बीग ब्रैकिट क्लोज 5 से cut कर देना 6 आजाएगा minus का इदर एल्सेम नेते हैं एल्सेम 1 कर 5 का 5 आजाता है 5 से डिवाइड किया 12 into 1 minus यहाँ से डिवाइड किया 5 आगया और 3 into 5 is equal to 3 upon 10 ब्रैकिट में क्या है minus 6 और minus 12 बचा है multiply करते हैं 12 बंजा 12 minus का 12 minus 5 त्रीजा 15 upon 5 is equal to 3 upon 10 ब्रैकिट में क्या आगया 18 इधर क्या आगया इधर आगया दोनों प्लस करके 12 में minus 15 को प्लस किया minus का 27 बना जाता है अपोन 5 यहाँ पे पलस माइनस माइनस 18 की multiply 3 में होगी 18 की multiply जब 3 में होगी तो 18 3 जा 54 upon 10 अब 2 से कट करते हैं 2 5 जा 10 27 जा तो minus 27 upon 5 देको left hand side is equal to right hand side आजाते हैं इस परकार यह question 17 complete हो जाता है question number 18 क्या है 18 में? 18 में हैं दो ब्रैकिट दिये गए हैं y-1 upon 3 is equal to minus y-2 upon 4 is equal to 1 तो पहले ब्रैकिट लगाओ क्योंकि दो टर्म है y-1 upon 3 minus y-2 upon 4 is equal to 1 अब 3 और 4 का हैल से में लेते हैं is equal to में 1 तो है ही 3 4 का हैल से माजाता है 2L 3 से डिवाइड करके 4 आ जाता है 4 की multiply numerator में करनी है जो भी numerator होगा numerator में दो टर्म है तो ब्रैकिट में लिखना है अब 4 से multiply करके 3 आ गया 3 की multiply उपर ब्रैकिट में क्या है y-2 है अब multiply करते है multiply 4 की multiply y में की तो 4y-4 की multiply 1 में की 4 माइनस 3 की multiply y में की माइनस 3y 3 की multiply माइनस 2 में करी माइनस माइनस पला सो 3 2 जा 6 इदर ये 12 divide में इदर जाके multiply बन जाएगा ये LCM उदर जाके multiply बनेगा अब like term 4y-3y माइनस 4 पला सीक्स इगल टू 12 बन जा 12 पला सका 6 है और माइनस का 4 है तो पला सका 2 बचेगा 4 माइनस यहाँ coefficient bracket के अंदर लिख देते हैं 4 में से 3 को माइनस करके 1 लिखाने जाता पला स्टू इगल टू 12 तो 2 इदर पला से होदर जाके माइनस का बन जाएगा 12 माइनस 2 तो वाई की वैल्यू 10 आ जाती है अब चेक करते हैं चेक में क्या होगा चेक में question लिखते हैं एक बार y माइनस 1 अपॉन 3 माइनस y माइनस 2 अपॉन 4 इद इकल टू 1 y की जगा क्या लिखेंगे हैं 10 लिखेंगे 10 माइनस 1 अपॉन 3 माइनस 10 माइनस 2 अपॉन 4 इद इकल टू 1 10 में से 1 को माइनस किया 9 अपॉन 3 माइनस 10 में से 2 को माइनस किया 8 अपोन 4 is equal to 1 3, 3 जा 9 4, 2 जा 8 3 minus 2 is equal to 1 तो 1 is equal to 1 3 में से 2 को जब माइनस करेंगे तो 1 आएगा राइट हैंड साइड हमारी 1 ही है तो देखो लेफ्ट हैंड साइड is equal to राइट हैंड साइड हो जाती है question number 19 में क्या है question number 19 है question number 19 x minus 2 दोनों के पौन 4 plus 1 upon 3 is equal to x minus 2 x minus 1 दोनों के पौन 3 पहले ब्रेकिट लगाते हैंड जापे दो टर्म हैं तो ब्रेकिट अने हैंट तिनोनों को इस टर्म को एक शैड भी क्या जाचता हैं ऐसे ब्रेकिया जाचता हैं तो करते हैं एक EV joy मायनस का बनेगा यह मांद का इदर आगे फलास का बनेगा 2 x-1 upon 3 is equal to आ पलास का इदर जाके 1-3 मायनस का बन जाएगा अब श्राइद के अपवान लिखते हैं और theoretical क्या जाता है 4031 का LCM 12 आ जाएगा 4 से डिवाइड किया 3 आ गया 3 इंटू X माइनस 2 1 से डिवाइड किया 12 आ गया 12 इंटू X पलस डिवाइड करके 4 आ जाता है LCM को 4 की मल्टिप्लाई 2 X माइनस 1 is equal to 2 माइनस 1 अपोन 3 अब मल्टिप्लाई करते हैं 3 की मल्टिप्लाई X में की 3 X 3 की मल्टिप्लाई 2 में की 6 माइनस 12 X 4 से मल्टिप्लाई करते हैं 4 तू जाए 8 माइनस 4 बन जा 4 is equal to माइनस 1 अपोन 3 12 इदर जागे मल्टिप्लाई बनेगा 4 3 बन जा 12 इदर तो माइनस 4 आ जाएगा इदर लाइक तर्म लिखते हैं 3X माइनस 12X पलस 8X माइनस 6 माइनस 4 अब क्या होता है दोनों माइनस के हैं यह तो माइनस 10 हो जाएगा यहाँ पर रेकिट में लिखते हैं 3 माइनस 12 पलस 8 8 और 3 पलस के है 12 माइनस का है 11 के पलस होगे रो माइनस का 12 हो जाता है तो माइनस माइनस का X माइनस 10 is equal to माइनस 4 10 उदर जाएगा माइनस X की value के आ जाती है माइनस 4 पलस 10 इधर माइनस एधर जागे पलस बन जाता है तो इधर 6 की माइनस X की value 6 परंतु X की value के आईगी minus other side लिखे तो X की value minus 6 आ जाती है अब check कैसे करते हैं X की value minus 6 लिखी जाएगी जांबी है question लिखो X minus 2 upon 4 plus 1 upon 3 is equal to X minus 2X minus 1 upon 3 X की value minus 6 minus 2 upon 4 plus 1 upon 3 is equal to minus 6 or 2 in 2 minus 6 upon 1 minus 1 upon 3 bracket follow minus 6 minus 2 upon 4 plus 1 upon 3 is equal to minus 6 minus कितना बन जाता है minus 12 हो जाएगा और minus 1 upon 3 हो जाता है 6 के upon 1 लिखेंगे 6 minus का और 2 minus के तो minus का 8 बन जाएगा upon 4 plus 1 upon 3 is equal to minus 6 upon 1 minus के क्या बनेंगे minus का 13 बनेगा 13 upon 3 अब bracket कोलते हैं 4 तू जा एट तो minus का 2 upon 1 लिखेंगे पलस 1 upon 3 है तो ही माइनस माइनस पलस 6 upon 1 पलस 13 upon 3 बन जाता है अब आगे एक तरफ प्रेक्शन है तो LCM लिए जाएगा दोनों साइड में इकल टू 3 LCM 3 तोनों साइड में 3 आएगा 3 से रिवाइड करके 3 तू जा 6 पलस 3 बन जा 1 बन जा 1 3 से रिवाइड के या क्या आगे 3 बन से रिवाइड के या 3 हैगा 3 की मल्टिप्लाई 6 में करी माइनस 18 3 से 1 1 से मुल्टिप्लाई की 13 में तो 13 बन जा 13 आएगा यह माइनस का है और पलस का है माइनस का 5 बचेगा अपोन 3 इस इगल तू 18 माइनस पलस का 15 है तो माइनस का 5 अपोन 3 देखो लैट एंड साइड इस इगल तू राइट एंड साइड आ जा दिये इस परकार यह कोशन 19 कम्प्लीट हो जाता है अब कोशन नंबर 20 कोशन नंबर 20 में क्या है कोशन नंबर 20 कोशन नंबर 20 में नूम्रेटर में दो टर्म है तू एक्स माइनस वन अपोन 3 माइनस 6 एक्स माइनस 2 अपोन 3 इस इगल तो वन अपोन 3 है पहले ब्रैकित लगाते हैं यू जो इसमोल ब्रैकित माइनस 3 इकल टू अपोन 3 क्या लिकेंगे ब्रैकित में ब्रैकित में लिखे जाएगा तू एक्स माइनस वन अब 6 एक्स माइनस टू अब एल्शम लेंगे त्री का और पाइप एल्शम लेते हैं त्री और पाइप एल्शम आएगा 15 कि थ्रीचें 15 को डिवाइड का 5 आगया 5 multiply है ब्रैकित में 2 x माइनस 1 है मैं यहां से डिवाइड 5 से डिवाइड का 3 आजाता है 3 in 2 bracket में क्या है 6x minus 2 है is equal to 1 upon 3 अब 3 से multiply करते हैं इदर 3 से multiply होगी इदर 5 से multiply होगी 5 to 10, 10x minus 5 minus 3 से multiply की minus 3, 6 to 18 plus minus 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 plus 3 to 6 is equal to 1 upon 3 into 15 इदर 15 divide है इदर जाके multiply होगी बनेगा 3, 5 जा 15, 5 जा 5 इदर तो 5 आ जाता है वो इदर like term लिखते हैं 10x minus 18x minus 5 plus 6 तो bracket में क्या लिखा जाएगा 18x यहाँ पर minus 5 और plus का 6 है तो plus का 1 आएगा इदर क्या है 5 अब 10 plus का है और 18 minus का है तो minus 8x आएगा 1 पलस का है उदर जाके minus का बन जाएगा तो minus 8x is equal to 5 में से 1 को minus किया 4 तो minus x is equal to 4 upon 8 तो 4 बन जा 4, 4 2 जा 8 minus x की value के आएगी 1 upon 2 तो minus को दूसी साइड पहुंच आते हैं तो x की value के आगी minus 1 upon 2 आ जाती है अब check करते हैं 2x minus 1 upon 3 minus 6x upon 2 upon 5 is equal to 1 upon 3 x की जाएगा minus 1 upon 2 लिखा जाएगा लिखो 2 into minus का 1 upon 2 minus 1 upon 3 minus 6 into bracket minus 1 upon 2 minus 2 upon 5 is equal to 1 upon 3 2 से कट कर सकते हैं 2 से 2 कट जाता है 2 3 जाएग और 1 बन जा 1 तो minus का 1 minus का 1 upon 3 इदर 3 बन जा 3 minus का 3 और minus का 2 2 upon 5 is equal to 1 upon 3 अब क्या minus का 1 और minus का 1 है minus का 2 upon 3 बनेगा यहां बनेगा bracket में minus क्योंके minus है इसलिए bracket का यूज करेंगे हम minus का 5 upon 5 is equal to 1 upon 3 5 से 5 पट कर देते हैं 1 आ जाएगा minus minus पलस हो जाएगा 2 upon 3 पलस 1 को 1 upon 1 लिकेंगे 1 upon 3 अब हैल्षयम लेते हैं 1 और 3 का हैल्षयम 3 आएगा यहां पे तो minus 2 आएगा और यहां पे 3 बन जा 3 3 बन जा 3 1 upon 3 तो इदर भी minus का 2 है पलस का 3 है तो पलस का 1 बचेगा 1 upon 3 is equal to 1 upon 3 देखो left hand side is equal to right hand side आ जाती है इस परकार यह question number 20 complete हो जाता है इसके बाद question number 21 21 में क्या है 21 में 21 question है y plus 7 upon 2 2 नहीं एक्शली 3 है is equal to 1 upon 1 यह 1 minus plus 3 y minus 2 upon 5 bracket का यूज करते हैं y plus 7 upon 3 is equal to 1 plus bracket 3y minus 2 upon 5 अब इसमे वाई है इदर वाई है तो इस तर्म को उठाकर इदर रखते हैं तो क्या है इदर यह तर्म तो ऐसा ही है यहां पर पलस है इदर आके minus बनेगा अंदर bracket के sign change मत कर देना अंदर के sign change नहीं होएं इदर क्या बचेगा वन बचेगा अब दोनों का एलशेम लिया जाएगा 3 5 वा एलशेम 15 आ जाता है 3 से डिवाई किया 5 आएगा 5 इनटो वाई पलस 7 है और minus 5 से डिवाई किया 3 multiply bracket 3 y minus 2 अब multiply करते हैं 5 से 5 से y में multiply करके 5 y 5 7 जा 35 minus 3 3 जा 9 9 y minus minus plus 3 2 जा 6 is equal to 1 into इदर divide जागे multiply बनेगा अब like term लिखते हैं 5 y minus 9 y plus 35 plus 6 is equal to 5 जा 15 जा 15 coefficient लिखते हैं 5 minus 9 y इदर बन जाता है दोनों पलस के हैं पलस होगे 41 मन जाएगा इदर 15 अब 5 पलस का है 9 minus का तो 26 minus से minus कट कर देते हैं और y is equal to 26 upon 4 2 से कट कर दो 2 2 जा पूर तो तर्टीन जा तो य की वैल्यू क्या आ गई वाना थर्टीन अपॉन टू आ जाते हैं अब चेक करते हैं इसको y प्लस 7 अपॉन 3 इसको ऐसे लिख सकते हैं y प्लस 7 दिवाईड वाई 3 इसको टू 1 प्लस 3 y माइनस 2 दिवाईड वाई 5 अपॉन को डिवाईड में लिखा जासता है अब य की वैल्यू कूट करते हैं y की वैल्यू करते हैं 13 अपॉन 7 के अपॉन लिख लेते हैं दिवाइड भाइड थरी इगल टू वन पॉलास थरी इन्टू हुआ है वाई की वेल्व क्या है थर्टीन अपॉन टू माइनस टू के अपॉन वन लिखते हैं डिवाइड भाइड रही है अब इनका ब्राइकित में चम लेते हैं ब्राइकित वालोंगा टू एल से माँ आ जाता है तू से दिवाइड करके वन वन थरी इतिन ही 14, 7 to the 14, divide by 3, is equal to 1 plus 3 की multiply, कहीं में करते हैं, 13 में, 13, 3 जा, 39 upon 2, minus 2 upon 1, divide by 5, 15, अब इधर क्या बन जाता है, दोनों को पलस करके 27 बन जाता है, divide by 3, 3 के upon 1 लिखते हैं, is equal to 1 plus, यहां पे LCM लेते हैं, LCM 2 आएगा इनका, divide by 5, यहां से divide करके, 2, 1 जा, 2, 1 की multiply उपर करके 5, और यहां पे 2, 2, 2 जा 4, और बन जाएगा, अब 27, 2, divide को multiply करते ही, रहसी गोगल हो जाएगा, is equal to 1 plus, यहां क्या आज आता है, 35, 39 में से 4 को माइस करने, 35 upon 2, divide by 5 upon 1 लिखते हैं, अब यह multiply करते हैं, 27 into 1 upon, 2 into 3, is equal to 1 plus, 35, divide को multiply करेंगे, तो 1 upon, 5 upon 1 का रहसी गोगल, 1 upon 5 हो जाता है, अब 3 से कट कर दो, 3, 9 जा 27, 9, 1 जा 9, 9 upon 2 हो जाता है जाता है, पलास, इधर, multiply गरो, 35 into 1 upon, 2 into 5, 5, 7 जा, 7 जा 7, 1 upon 1 लिखते हैं, पलास, 7 upon 2 लिखते हैं, अब इधर 9 upon 2 आई रहा, तो इधर करते हैं, L से लेते हैं, 2, 1 से दिवार कर दो, 2 आ जाता है, जा 2, 1 जा 2, पलास, 1 आ जाता है, रिवार कर दो, 2 से 2 को, और, 1, 7 जा 7, 9 upon 2 is equal to, 7 में 2 को मैं पलास करके, 9 upon 2, तो लेक्ट हैंड साइड इगल 2, राइट हैंड साइड हो जाती हैं, इस पर कहा तुमारा कोशन नमबर, 21 कम्प्लीट हो जाता है, 22 कोशन में क्या है, पोशन नमबर, 22 में है, पोशन नमबर, 22 में है, 2 upon 7, ब्रैकिट, x minus 9, ब्रैकिट, क्लोज, पलास, x upon 3 is equal to, 3, इसमें तो variable term, left hand side में है, तो अब 7 का और 3 का एल्सम लेते हैं, 3, 7 का एल्सम, 21 आएगा, 3 से रिवाइड किया, 7 से रिवाइड करके 3 आ जाता है, 3 तो जा 6, 6 into x minus 9, पलास, 3 से रिवाइड करके 7 into x, अब 6 से मुल्टिप्लाई करते हैं, 6, x में मुल्टिप्लाई करें, 6 x, माइनस 9, 6 जा 54, पलास, 7 x, is equal to 3, मुल्टिप्लाई 21, इदर दर जाके मुल्टिप्लाई बन जाएगा, अब लाइक तर्म एल्जा, वैरियेबल तर्म एल्जा लिखते हैं, माइनस 54, is equal to 21, 3 जा 53, अब 6 पलास, 7 को भी सेंट आएगे, और यहाँ पर x, 54 इदर जाएगा, 63 पलास, 54, तो दोनों को पलास करके, 4, 7, इदर आएगा, 13 x, 6 और 7 को पलास करके, 13 x मन जाता है, तो x की वैल्लिव, 1, 7 अपोन, 13, 13, 9 जा, 11, 17, तो x की वैल्लिव, 9 आजाते हैं, अब वैल्लिव, चेक करते हैं, x की वैल्लिव क्या है, हमारी, 2 अपोन, 7, ब्रैकिट, पोजिशन, पलास, x, अपोन, 3, इदिकल टू 3, जहां पर x है, वहां पर 9 अपका जाएगा, 2 अपोन, 7, ब्रैकिट, 9, माइनस, 9, पलास, 9 अपोन, 3, इदिकल टू 3, टू अपोन, 7, मल्टिपलाई है, यह, 9 बेसे 9 जाके, 0 बचेगे, पलास, 3, 3 जा, 9, 3, इदिकल टू 3, 0 में, इस, मल्टिपलाई करने के बाद में, सब 0 बन जाता है, तो 3 इदिकल टू 3, 0 में 3 को पलास करे, 3, तो 3 तरह है, लेप, लेप्ट हैंड साइड इस इकल टू, राइट हैंड साइड बन जाती है, कोशन नमबार, यह, 22 कम्पलीट हो जाता है, 23, कैसे करना है, यह, 23 में, दोनों साइड में, एक्स है, टू एक्स, माइनस 3, दोनों के अपोन 5, पलास, एक्स पलास 3, अपोन दोनों के 4, इदिकल टू, 4 एक्स पलास 1, अपोन 4 लिखते हैंगे, ब्रैकित का यूज करेंगे, इदिकल टू ब्रैकित अपोन दो, तो, अब क्या करते हैं, टू एक्स, माइनस 3, इस ब्रैकित में आएगा, और, यहां पे आएगा, 4 एक्स प्रैकित में, अब, एल्सम लेते हैं, 4 और 5 का, एल्सम 20 आजाता है, 5 से डिवाइर किया, 4 आएगा, 4 मुल्टिवलाई ब्रैकित, क्या है ब्रैकित में, 2 एक्स माइनस 3, पलास 4 से डिवाइर किया, 5, इंटू, एक्स पलास 3, इस इकल टू, 4 एक्स, पलास 1, अपॉन 7, 4 से मुल्टिवलाई करो, 4 तू जा 8, 8 एक्स, 8 एक्स माइनस 3, 8 एक्स, 4 की मुल्टिवलाई 2 में की, 8 एक्स, 4 की मुल्टिवलाई 3 में करेंगे, 4 तू जा 12, पलास 5 की मुल्टिवलाई एक्स में करेंगे, 5 एक्स, और 5 की मुल्टिवलाई 3 में करेंगे, 15, अपॉन 20, 4 एक्स, पलास 1, अपॉन 7, लाइक तम लिखते हैं, अपॉन में 20 ही लिखना है आपको, 8x प्लस का है 5x ही प्लस का है दोनों प्लस करके 8 में 5 को प्लस करके 13x 15 प्लस का है और माइनस का 12 प्लस का 3 आएगा क्योंकि साइन बड़े वाले का ही बचता है 7, 4x प्लस 1 अब क्रोश मुल्टिपलाई करते है 7 x 13x प्लस 3 इस इकल तो 20 मुल्टिपलाई ब्रेकेट 4x प्लस 1 मुल्टिपलाई करो 13, 7 जा 91x प्लस 7, 3 जा 21 इस इकल तो 20 की मुल्टिपलाई 4 में की 80x प्लस 21 जा 20 अब ये इदर आएगा और ये इदर आएगा 91x माइनस 80x इस इकल तो 20 माइनस 21 यहां पे क्या बढ़ेगा 11 बढ़ेगा 11x is इकल तो माइनस 1 x की वेल्यू आगई माइनस 1 होल 11 अब वैले पूट करते हैं, अब जैब करते हैं पोशन